दोस्तों जय हिंद। मैं Captain Rajdivedi, रिटायर्ड पूर्व मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑफिसर, भारतीय सेना। मुझे आज गर्व के साथ कहना पड़ रहा है कि जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हम लोगों ने Crime FreeBharat, अपराध मुक्त भारत से संबंधित विगत कई दिनों से काम कर रहे हैं, यह हमारे पूर्व डीजीपी साहब श्री Maithili Sharan Gupta जी के कार्यकाल के पूर्व से उनके मन में यह अभिलाषा थी, यह इच्छा थी कि आफ्टर रिटायरमेंट हम कुछ इस विषय पर काम करें जिस विषय को उनके पूरे जीवन की लाइफ की एक सुखद अनुभव और जो उनके कार्यकाल में आप बीती हुई है, जो आईपीसी, सीआरपीसी की धाराओं से हट करके काम करना पड़ता होगा, शायद उनके मन में यह संदेह रहा होगा कि कहीं न कहीं हमारी व्यवस्था में कमी है, और उसी कमी को दूर करने के लिए डीजीपी साहब ने अपराध मुक्त भारत, CrimeFree Bharat से संबंधित इस विषय पर कई दिनों से काम कर रहे हैं और हम लोग सभी ग्रुपों में मिलकर इस विषय को आप तक पहुंचा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आज हम लोग यदि ठान लें कि अपराध मुक्त भारत कैसे बने और अपराध मुक्त भारत को इस श्रेणी में लाने के लिए हम सबको बड़ी बारीकी से अध्ययन करना होगा। आज हर जगह अपराध बढ़ रहे हैं। आप यदि हम ग्राम सभा की तरफ चलें तो ग्राम सभाओं में आए दिन हमारी बालिकाओं के ऊपर, हमारे महिलाओं के ऊपर, हमारे समाज के अन्य जितने भी लोग हैं उनके आए दिन कुछ न कुछ अपराध से जुड़े हुए ऐसे कार्य हो रहे हैं जो एक भय तो आता ही है उनके अंदर और पूरा समाज आज डरा हुआ है।
एक तरफ महामारियाँ फैल रही हैं तो दूसरी तरफ टेंशन, गुस्सा, क्रोध, छल, कपट, एक दूसरे के आँखों में धूल झोंकने का काम, अपने फायदे के लिए दूसरों को नुकसान। और सबसे बड़ी विडंबना है कि आज हमारे देश के अंदर जितनी जेल बनी हुई है, वहाँ जाकर के आप देखें तो वहाँ बाल्य अवस्था के लोग, प्रौढ़ और वृद्ध लोग भी वहाँ पर जेलों में अपने दिन काट रहे हैं, जो न्यायालय प्रणाली से उनको मिले हैं। इतने सालों से हम लोग अपनी व्यवस्था को ठीक नहीं कर पाए। इस विषय को लेकर के हमारे डीजीपी साहब ने यह मन में संकल्प किया है कि मोदी साहब जब हमारे मन की बात में पूरे भारत को शिक्षा देते हैं तो मन की बात में हम सब लोगों का एक ऐसा संदेश जाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब की ऐप में आप हम सब लोग भेजें और इस विषय पर जब प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब बात करेंगे तो हम समझते हैं कि डीजीपी साहब का सपना साकार होने में कोई देर नहीं लगेगी। लेकिन मुझे अफसोस हो रहा है, बड़े विचारों से, बड़े भाषणों से और बड़े-बड़े लंबे चौड़े ऐतिहासिक लक्ष्यदार बात करने से काम नहीं बनेगा मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों। आज हम सब लोगों को ग्राउंड में उतरना होगा। लेकिन आप लोग, हम लोग सभी जानते हैं कि कोरोना फैल रहा है, उससे बचाव रखते हुए इस विषय पर, इस मिशन पर काम करना होगा, जिसको हमारे डीजीपी साहब ने पिछले कई दिनों से कई ग्रुप बना करके राष्ट्रीय कार्यकारिणी और प्रदेश कार्यकारिणी से संबंधित अपने पोस्ट समय समय पर आप देते रहते हैं, हम सबका मार्गदर्शन करते रहते हैं। लेकिन एक जो हम इस विषय पर लोगों की भावनाओं को परख रहे हैं वो बहुत ही गलत और किसी भी व्यक्ति को इस विषय पर सोचने का शायद समय नहीं मिल रहा है, क्योंकि हम सब लोग इससे ग्रसित हैं, लेकिन इस विषय को हम लक्ष्य बनाकर काम नहीं कर रहे हैं। हमारे इस ग्रुप में जितने भी व्यक्ति हैं सभी बुद्धिजीवी हैं, और इससे पहले हमारे डीजीपी साहब ने कई ग्रुपों में, यूट्यूब में अपने अपने वक्तव्यों के माध्यम से, ग्रुप डिस्कशन के माध्यम से उन्होंने मैसेज दिया है, संदेश दिया है। हम सबको चाहिए कि अपने अपने क्षेत्र में अपने अपने लोगों को बताएं, लेकिन मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि इस विषय पर हम लोग अभी सही ढंग से कामयाब नहीं हुए हैं और इसे एक जनांदोलन बनाना पड़ेगा। और जब तक इसमें अन्य संगठन नहीं जुड़ेंगे, एक तरह से पूरे इंडिया के अंदर पूरे प्रदेश से आवाज नहीं उठेगी, तब तक हमारा ये सपना शायद पूरा नहीं हो पाएगा। आइए हम सब मिलकर अपराध मुक्त भारत में अपना हिस्सा, अपना योगदान दें और अपने जिंदा दिल और जिंदा होने की एक कड़ी को इस मुहिम से जोड़ने का प्रयास करें, ताकि हम और आप अपने अपने बच्चों को, अपने अपने परिवार को, अपने अपने गांव को, अपने अपने जिले को, अपने अपने प्रदेश को सही ढंग से एक राम राज्य की स्थापना कर सकें। और ये सपना पूरा होगा, आज नहीं तो कल, लेकिन हम सबको एकजुट होकर के इस मिशन पर कामयाबी हासिल करने के लिए Maithili Sharan Gupta साहब के अभियान को तेजी लानी पड़ेगी, ताकि उनके मन के जो इरादे बुलंद हुए हैं, उनके जज्बे को हम सब सलाम करते हैं। और आइए हम सब मिलकर Crime Free Bharat, अपराध मुक्त भारत का ये जो बीड़ा उठा है, इसको हम लोग मिलकर के राष्ट्रीय तिरंगे झंडे की आन बान और शान के लिए, अपने देश की खुशहाली के लिए, अपनी भारतीय संस्कृति की रक्षा करने के लिए इस विषय पर हम लोग अपना अपना योगदान दें और हम सब मिलकर अपराध मुक्त भारत बनाएं। जय हिंद, जय भारत।